Hi friends, welcome to my channel. मसूर तो आपने बहुत बार बनाई खाई होगी, पर आज मैं इसे एक सीक्रेट टिप्स के साथ इसका तड़का लगाऊँगी, जिससे ये बहुत ही डिफरेंट टेस्ट का होगा और यकीन मानिए ये बहुत ज़्यादा आपको पसंद आने वाली है। तो आइए चलिए शुरू करते हैं इसे बनाने के लिए। मैंने लिया एक कप masur ka daal, ये लगभग 150 ग्राम होंगे। इन्हें अच्छे से धुलते हुए मैं इसे आधे घंटे तक के लिए भिगो के रखूँगी। आधे घंटे बाद इसे मैं एक कुकर में ट्रांसफ़र करते हुए लगभग दो गिलास पानी डालूँगी, जितना नॉर्मली दाल में हम डालते हैं। इसके बाद मैं इसमें डालूँगी दो तेज़पत्ता, एक बड़ी इलायची खोलते हुए, साथ में टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल के इसे मैं तीन सीटी तक पकाऊँगी, या ये कहिए जब तक ये कुक ना हो जाए। इसके बाद मैं एक कढ़ाई में डालूँगी दो चम्मच तेल, तीन लाल मिर्च और पाँच लहसुन की कलियाँ। इसे काटना बिल्कुल नहीं है, यूँ ही फ्राई करना है। अगर लहसुन की कलियाँ छोटी हैं तो आप छः सात रखें। साइड में डालेंगे एक चम्मच जीरा, थोड़ा सा हींग। जब ये चटक जाएँगे तो मैं इसी साइड में डालूँगी एक मीडियम साइज़ का कटा हुआ प्याज। इसे भी ब्राउन होने तक भूनूँगी। तब तक साइड में मेरे लहसुन और ये लाल मिर्च पक चुके हैं। अंदर से ये कच्चे हैं, ऊपर से अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं, तो इस स्टेज पे मैं इन्हें निकाल लूँगी। इसका आगे क्या यूज होगा बताऊँगी। प्याज अच्छा ब्राउन होने तक भूनना है। उससे थोड़ा सा पहले मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच हल्दी, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और एक चम्मच कश्मीरी मिर्च कलर के लिए। इसको थोड़ा सा भून लेंगे तो ये कच्चापन निकल जाएगा। साथ में डालेंगे एक बड़ा कटा हुआ टमाटर। इन्हें भी अच्छे से भूनते हुए पकाना है। जब ये अच्छे से पक जाएं उस स्टेज पे इसमें एक कप पानी डालते हुए थोड़ा और ढकते हुए इन्हें पकाएंगे, ताकि ये मसाले बहुत अच्छे से कुक हो जाए, कोई भी कच्चापन न रहे। इसके बाद मैं दाल को चेक करूँगी, ये बहुत अच्छे से कुक हो चुके हैं। देखिए इस प्रकार से जब आपके दाल कुक हो जाएं इस स्टेज पे इन मसालों में हम मिक्स करते हुए इन्हें चेक करते हुए कि बिल्कुल ये कच्चे ना रह जाएं, मैं इस दाल को ऐड करूँगी। सभी को अच्छे से मिक्स करूँगी। इसके बाद मुझे बहुत देर तक इन्हें नहीं पकाना है, बस आपस में घुल मिल जाएं, एक मिनट तक के लिए पकाना है इन्हें। तो एक मिनट के लिए मैं ढक के इन्हें पका लूँगी। साइड में मैं इनके लिए एक तड़का तैयार करूँगी। तो जो लहसुन और मिर्चा मैंने पका के रखा था उनको इस तरह से कूट लूँगी। एक कलछी में या आप जिस भी चीज़ में तड़का लगाना चाहते हो उसमें इसको डालते हुए इसमें डालेंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी और बटर। इसे चटका लेंगे अच्छे से। ऊपर से धनिया पत्ती से गार्निश कर लेंगे अपने दाल को और उसके बाद ये तड़का लगाएंगे। ये जो भुने हुए लहसुन का जो टेस्ट है, इसके बाद दोबारा इनको कूट के डाला गया, इसका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग होता है। एक बार इन्हें आप ज़रूर ट्राई करिएगा और निश्चित ही आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। तो प्लीज़ अगर ये रेसिपी पसंद आ जाए तो मुझे सपोर्ट करने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें। Thank you.